आज की शीडियो में हम बात करने वाले हैं कि हमारा जो है जब हम अपने वाट्सअप के कैमरे को खोलते हैं तो उस पर ये वाला इसू आता है जो ये हमारे Android सिस्टम में आता है तो इस वीडियो में मैं आपको इसका पूरो प्रोसेस बताऊंगा और दूस्तों मैं आपको बताऊंगा कि इसको fix कैसे करते हैं इसको properly working कैसे करते हैं कि आपका वाट्सअप का कैमरे दुबारा स्टार्ट हो जाए तो इस situation में दुस्तों हमारी WhatsApp की call भी नहीं चल पाती है जब भी हम इसको call ते हैं तो यही लिख को आता है to capture photo and video allow permissions तो basically मैं अब इसको आपको इसको fix करना बताऊंगा तो इस वीडियो को last तक जरूर देखिएगा ओके गाईस तो सबसे पहले आपको यहाँ पर दो option मिलते हैं note now का और settings का तो note now पर अगर आप click करते हैं तो यहाँ पर आपको यह दुबारा permissions नहीं मिलेगी उसके बाद आपकी system खताम हो जाएगा बट आप settings पर click करते हैं तो यह आपको इसकी सारी settings में ले जाता है यहाँ पर मुझे settings करने होगी अगर मैं इस permissions को ठीक करना चाहता हूँ तो अगर आप यह बिल्कुल करना चाहते हैं तो मैं आपको बता दूँ सबसे पहले आपको force इस्टोप पर click कर देना होगा उसके बाद यह automatically आपको बाहर निकाल देगी तो उसके बाद यहाँ पर आपको अपनी settings को ढूण लेना होगा तो मैं अपनी settings को ढूण लेता हूँ तो यहाँ पर आप हमानी settings देख सकते हैं तो settings में हमें जाना होगा उसके बाद दूस्तों यहाँ पर हमें जो है सेटिंग्स में जाने के बाद दूस्तों यहाँ पर हमें नीचे आना होगा उसके बाद दूस्तों यहाँ पर आप आपस देख सकते हैं तो यहाँ पर आपस में हमें चले जाना है तो मैं आपस पर किलिक कर देता हूँ एपस में जाने के बाद दूस्तों आपको नीचे आना होगा तो हम नीचे चलते हैं और उसके बाद दूस्तों हमें वाटसैप को ढूंड लेना होगा तो वाटसैप को भी दूस्तों हम ढूंड लेते हैं तो हमें नीचे जाना होगा तो दोस्तों आप यहां पर देख सकते हैं हमारा WhatsApp यह रा तो हम WhatsApp पर किलिक करेंगे और WhatsApp में चले जाएंगे उसके बाद दोस्तों यहां पर आपको बहुत सारी सर्विस मिलती है जैसे कि मैंने आपको बताया था वो आपको डिडालेक ली भी ले जा सकता है वहां से अगर आप सेटिंग्स पर किलिक करते हैं तो यहां पर भी आप यहां से भी जा सकते हैं तो मेरे क्याल से आपको यहें से जाना चाहिए और उसके बाद आप यहाँ पर data storage के नीचे permissions देख सकते हैं तो हम permissions में चलेंगे और permissions में आपको पताएंगे कि आपको क्या क्या करना होगा तो यहाँ पर मैंने permissions पर click करना है तो permission पर मैं click कर देता हूँ उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप कैमरा देख सकते हैं तो यहाँ पर आपको इसको परमिसन्स को ओन कर देना होगा तो दोस्तों यहाँ पर आपको सारी परमिसन्स को ओन कर देना होगा Otherwise आप नहीं चाहते कि कोई सी परमिसन्स आप बंद करना चाहते हैं फोन वाग गया रहा है कि तो आप ऐसे कर सकते हैं तो उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना होगा तो यहाँ पर आपको बैक आना है और अपने मुबाइल को एक बार ओफ करके ओन कर लेना है और आपको देख लेना है तो टाइम और डेड भी तो आपका जो भी वाटस अप में कैमरे का इस्सू होगा वो यहाँ पर फिक्स हो जाएगा मुझे लगता है दोस्तों इसके बाद आपको किसी वीडियो और को देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी तो बस दोस्तों इसका सलीशन इतना ही है अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज लाइक जरूर करके जाना और हो सके तो चैनल को सस्क्राइब भी कर लिजेगा दोस्तों क्योंकि दोस्तों हम आपके सपोर्ट की जरूरत है और आप हमारी चैनल को सस्क्राइब कर लेंगे तो हमें काफी खुशी मिलेगी और दोस्तों हम 20,000 सस्क्राइबर के पास पोचने वाले हैं तो प्लीज हमें सपोर्ट जरूर कीजेगा